नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आज का हमारा टॉपिक है सिर्फ एक चीकू आपको इन छह अद्भुत फायदों से ओतप्रोत कर देगा। चीकू खाओ जवां हो जाओ। जी हाँ, ये है आज का हमारा टॉपिक आप सभी के लिए। चीकू एक सदाबहार पेड़ होता है जो आज के युग में लगभग पूरी दुनिया में पाया जाता है अथवा उगाया जाता है। अलग देशों में अलग अलग प्रजाति के चीकू पाए जाते हैं। भारतवर्ष जैसे विशाल देशों में चीकू की कई सारी प्रजातियां पाई जाती हैं। सामान्यतः एक चीकू का वजन 100 से 150 ग्राम तक होता है, किंतु इनका आकार प्रजातियों के अनुसार अलग अलग हो सकता है। आकार प्रकार से आगे बात करें तो चीकू का भारतीय फलों में एक विशिष्ट स्थान है और संपूर्ण देश में समान रूप से और चाव के साथ खाया जाता है। इन सब के अतिरिक्त चीकू में बहुत से स्वास्थ्य लाभ भी छिपे हुए होते हैं जो हम जानेंगे आज। आँखों को सुधारता है ये। जब चीकू के स्वास्थ्य लाभों की बात हो रही है तो इससे पहले कोई और लाभ ध्यान में आ ही नहीं सकता। चीकू में बहुत ही उत्तम प्रकार का और प्रचुर मात्रा में विटामिन ए मिलता है। विटामिन ए आँखों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी तत्वों में से एक है। चीकू के इस लाभ को पाने के लिए रोज एक या दो चीकू का सेवन किया जाना चाहिए। हड्डियों को मजबूत करता है। जी हाँ, चीकू में Calcium, फास्फोरस और आयरन तत्व पाए जाते हैं और ये तीनों ही तत्व हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं। चीकू में मौजूद इन तीनों तत्वों का लाभ उठाने के लिए यदि बचपन से ही चीकू का नियमित सेवन किया जाए तो बढ़ती उम्र के साथ हड्डियों के कमज़ोर होने की शिकायत नहीं होगी। इसके साथ साथ ये कब्ज से राहत दिलाता है। पूरे चीकू फल में घुलनशील फाइबर मौजूद होता है जो पुरानी से पुरानी कब्ज में भी नियमित सेवन किए जाने पर लाभ करता है। यदि चीकू के साथ पके पपीते का भी सेवन किया जाए और बाद में बहुत थोड़ा सा गुनगुना पानी पिया जाए तो यह प्रयोग बहुत ही उत्तम लाभ प्रदान करता है। गर्भावस्था में अत्यंत लाभकारी होता है। गर्भावस्था के समय जरूरी मुख्य तत्व जैसे कि Calcium, आयरन, विटामिन बी इत्यादि चीकू में पाए जाते हैं। साथ ही इसका विशिष्ट स्वाद गर्भावस्था में होने वाली जी मिचलाने की समस्या का भी समाधान देता है। इस प्रकार ये समझा जा सकता है कि यदि गर्भावस्था में नियमित चीकू का सेवन किया जाए तो यह गर्भवती महिला और होने वाले शिशु दोनों को ही मजबूत बनाता है। ऊर्जा का स्रोत। चीकू में ग्लूकोज के अवयव बहुत ही ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, जिस कारण से चीकू सेवन किए जाने पर तुरंत ही शरीर को ऊर्जा की पूर्ति हो जाती है। भूख को कम करता है। चीकू का एक विशेष गुण होता है कि यह भूख लगना कम करता है। इसका यह असर चार से पाँच चीकू खाने के बाद आता है। ऐसी अवस्था में यह उन लोगों के लिए विशेष लाभकारी हो सकता है जो ज़्यादा भूख लगने की वजह से ज़्यादा खाते रहते हैं और इस कारण से उनका वज़न बढ़ने लगता है। यदि वो भूख लगने पर चार से पाँच चीकू का सेवन करें तो शरीर में लंबे समय तक ऊर्जा बनी रहेगी और भूख भी नहीं लगेगी। चीकू में ग्लूकोज बहुत ही प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जिस कारण से यह मधुमेह के रोगियों में शुगर के लेवल को बढ़ा सकता है। अतः मधुमेह के रोगियों को सलाह है कि वो चीकू का सेवन अपने चिकित्सक के परामर्श के अनुसार ही करें। आयुर्वेद के माध्यम से दी गई यह हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगर अच्छी हो और अच्छी लगी आपको तो ज़रूर अपने दोस्तों के साथ सेवर तो ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए चीकू के फ़ायदों से रिलेटेड। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।